हेलो मित्रों, आज हम 2014 के एक नाटक से गुजर रहे हैं, रोमांस फिल्म जिसे नौकरानी कहा जाता है। उद्घाटन दृश्य जैक को एक किशोर दिखाता है, अमेरिका से टैक्सी की पिछली सीट पर। अपने गंतव्य तक पहुँचने के लिए वह भुगतान करता है। कैबमैन और एक अपार्टमेंट में प्रवेश करता है। अपार्टमेंट में प्रवेश करते हुए वह डेविड से मिलता है। उनके पिता जैक के आने से नाखुश लग रहे हैं। मुलाकात डेविड जैक को उसके कमरे में दिखाता है, लेकिन जैक राज्य से रोमांचित नहीं है। रोम के डेविड जैक से पूछता है कि वह उससे इतनी नफरत क्यों करता है, लेकिन उसे कोई जवाब नहीं मिलता। कुछ ही समय बाद डेविड जल्द ही चला जाता है। जैसे डेविड जैक छोड़ता है, खुद से पूछता है क्या वह यहाँ कर रहा था और बाहर लाता है विस्की की बोतल। बोतल जैक से एक घूंट लेने के बाद बिस्तर पर लेट जाता है और झपकी लेता है। अगली सुबह जैक टहलता है। परिसर के बगीचे में परिसर है। मारिया को अपने पिता की नौकरानी देखता है। तभी डेविड आ जाता है और के बाद जैक और मारिया का परिचय। परिचय डेविड पत्तियां उन्हें बता रही हैं। उसके पास अपॉइंटमेंट है। मारिया में जाती है घर और जैक को एक पेय मिलता है तो वह जैक से पूछता है कि वह कितने समय तक रहने की योजना बना रहा है। कुछ ही दिनों में वह मारिया को जवाब देता है। कहते हैं जैक को अपनी माँ के करीब होना चाहिए अपने पिता की तुलना में। यह जैक को क्रुद्ध करता है और वह चला जाता है। तुरंत अगले जैक में देखा जाता है कमरा जब मारिया अंदर आती है। उसने पहले जो कहा उसके लिए वह माफी मांगती है, लेकिन जैक उसकी उपेक्षा करता है और साथ चला जाता है। उसका कैमरा वह कुछ तस्वीरें लेता है और कुछ देर बाद सिगरेट पीता है। उस दिन मारिया अलविदा कहने आती है, लेकिन जैक उसे वापस बुलाता है और माफी मांगता है। उसका व्यवहार पहले। जैक फिर मारिया को बताता है कि उसकी माँ है। मारिया से पूछने के बाद उनका निधन हो गया। अपनी सहानुभूति व्यक्त करता है और दोनों के पास एक है। उसकी माँ के बारे में बात करो। जैक ने मारिया से कहा कि उसने अपनी माँ को खो दिया जब वह एक बच्चा था। उसके बाद उसे जन्म देते हुए उसकी मृत्यु हो गई। चर्चा मारिया लीव्स जैक तो है। अपने कमरे में लेटे हुए देखा जब उसका पिता ने दस्तक दी। डेविड जैक से पूछता है कि क्या वह बाहर जाना चाहता है और रात का खाना खाओ, लेकिन जैक उस पर चिल्लाता है।
डेविड को उसे अकेला छोड़ने के लिए कह रहा है। अगले दिन जैक के साथ तस्वीरें ले रहा है। एक पड़ोस बेकी जब उसका कैमरा लड़की उसके पास आती है। बेकी का कहना है कि जैक यहाँ नया है। जैक सहमत है और कहते हैं कि वह केवल से आया है। अमेरिका यहाँ अपने पिता से मिलने जाएगा। कुछ दिनों के लिए इंग्लैंड। बेकी जैक के साथ फ्लर्ट करता है, लेकिन वह उसे देता है। ध्यान नहीं, बस तभी मारिया गुजर जाती है। घर जैक लेने पर उसकी साइकिल। मारिया की तस्वीरें दूर से बिना। मारिया जानना। कुछ देर बाद जैक और मारिया अंदर बात करते हैं। उनकी लव लाइफ मारिया के बारे में किचन। फिर पूछता है कि क्या जैक और डेविड समय बिताते हैं। एक साथ, लेकिन जैक उग्र हो जाता है और चलता है। बाहर। मारिया रसोई छोड़कर बाहर आती है। जैक जैक से बात करने के लिए उसे बताता है कि वह उस पर गुस्सा नहीं है, बल्कि वह गुस्सा है। डेविड जैक में मारिया से कहता है कि वह जी रहा है। उनके दौरान अमेरिका में अपने चाचा के साथ। डिस्कशन जैक को पता चलता है कि मारिया हार गई। कोई उसके पास भी। जैक ने फैसला किया कि अब समय आ गया है कि वे बात करना बंद कर दें। निराशाजनक मुद्दों के बारे में जैक फिर पूछता है, मारिया ने कितने साल बिताए हैं? इंग्लैंड मारिया जवाब देती है और कहती है कि वह जर्मनी में भी रही। वह आगे कहती है कि वह फ्रेंच में धारा प्रवाह है। शीघ्र ही वह जांच करने के लिए निकल जाती है कि क्या वह अगले दृश्य मारिया में खाना बना रही है और जैक में एक साथ भोजन कर रहे हैं। रसोई घर। जैक ने उसकी तारीफ की और उसने उसे धन्यवाद दिया। फ्रेंच में जैक मारिया को बताता है कि वह है। उससे बात करने में सहज और बदले में मारिया कहती है कि वह हमेशा उसके लिए है। बाद में उस दिन जबकि डेविड आराम कर रहा है, गार्डन मारिया आ गया है और युगल चैट। तभी जैक मारिया की एक तस्वीर दिखाता है। उसकी माँ मारिया ने उसकी तारीफ करते हुए कहा, वह मारिया के बाद सुंदर नहीं है। जैक से उसकी योजनाओं के बारे में पूछता है। बर्थडे जैक यह कहते हुए जवाब देता है कि वह अंदर नहीं है। मूड और गुस्से से भाग जाता है। मारिया उसके पीछे बुलाती है, लेकिन उसने नहीं किया। उत्तर क्षण बाद में जैक ले रहा है। जब मारिया अंदर जाती है तो उसके कमरे में पीते हैं और उससे पूछता है कि क्या गलत था। फिर वह समझाता है कि वह उदास हो जाता है जब भी उसका जन्मदिन आता है, क्योंकि वह अपनी माँ के लिए दोषी महसूस करता है। जैक फिर पूछता है कि मारिया कौन खो गई, लेकिन वह जवाब कह रही है कि वह बात नहीं करना चाहती। इसके बारे में जैक उसे आश्वस्त करता है कि यह अच्छा है। इस तरह के मुद्दों पर बात करें। तभी मारिया खड़ी हो जाती है और चल देती है। विंडो मारिया बताती है कि उसे कैसा लगा। गर्भवती जब वह लगभग एक जैसी थी। जैक के रूप में उम्र। मारिया का कहना है कि उसके प्रेमी ने तब नहीं किया। इसे चाहते हैं और उसे समाप्त करने के लिए कहा। बेबी लेकिन वह मारिया नहीं बता सकती थी। आगे यह कहते हुए कि उसके माता पिता ने उसे देने दिया। बच्चे को जन्म देना लेकिन जन्म देने के बाद बच्चे के लिए जो एक लड़का है उन्होंने उसे बनाया। गोद लेने के लिए बच्चे को छोड़ दो। वह कहती है कि उसने उन्हें माफ नहीं किया है। उन्होंने तब से क्या किया? आंसुओं में मारिया कहती है कि वह खुद से नफरत करती है, अपने बच्चे के लिए खड़े नहीं होने के लिए। जैक मारिया के साथ सहानुभूति रखता है और पूछता है कि क्या उसने कभी उसे खोजने की कोशिश की, लेकिन वह कहती है। जल्द ही डेविड अंदर आता है और सूचित करता है। जैक उसे एक दिन के लिए पेरिस जाना है। जैक उग्र हो जाता है और डेविड को बताता है कि वह है। उसके लिए कभी समय नहीं था। डेविड उसे बताता है कि मारिया होगी। बाद में उसे कंपनी रखने के लिए की। रात मारिया और जैक में चर्चा। जैक की सौतेली माँ के बारे में रहने का कमरा। जैक मारिया को बताता है कि डेविड हमेशा है, काम पर जा रहा है और उसके पास समय नहीं है। उसे वह मारिया से कहता है कि डेविड और उसका सौतेली माँ का पिछले साल तभी तलाक हो गया। मारिया जैक से कहती है कि वह अपने पिता को दूसरा दे दे मौका। जैक ने उन्हें उनकी सलाह के लिए धन्यवाद दिया क्योंकि वे एक साथ टीवी देखें। जैक खुद के साथ खेलता हुआ नजर आ रहा है। मारिया की तस्वीरों को देखते हुए कमरा। मारिया जैकब से परिचित हो जाती है। पूर्व प्रेमी जो एक रिपोर्टर है वह बताता है उसे वह कवर करने के लिए पड़ोस में है। स्टोरी मारिया ने उसे कॉफी के लिए आमंत्रित किया। क्या गलत हुआ के बारे में दो बातचीत। उनका रिश्ता जबकि जैक सुनता है। दूसरे कमरे से याकूब फिर कबूल करता है कि वह अभी भी अंदर है। मारिया के साथ प्यार और उसे सोचने के लिए भीख मांगती है। हृदय परिवर्तन के बारे में अगले दिन मारिया खाना बना रही है। जैक के आने पर किचन। मारिया ने उन्हें जन्मदिन की बधाई दी। जैक पूछता है कि मारिया ने उसे क्या दिया, लेकिन वह कहती है कि उसने उसे कुछ नहीं खरीदा। तभी मारिया उसे बताने के लिए कहती है वह जो कुछ भी चाहता है जब तक वह नहीं है महंगा वह उसे उसके लिए मिल जाएगा।
जैक जवाब देता है और कहता है कि वह चाहता है। मारिया मारिया उलझन में कहती है कि वह नहीं करती है। उसे समझे लेकिन जैक उसे याद दिलाता है कि उसने उसे जन्मदिन का तोहफा देने का वादा किया था। मारिया उसे याद दिलाती है कि वह सिर्फ़ एक बच्चा है और उसके लिए प्यार करना सही नहीं है। उसके साथ जैक तब मारिया को बताता है कि उसने सुना था जो कुछ याकूब ने उस दिन उससे कहा था। इससे पहले जैक ने मारिया को कबूल किया कि वह प्यार करता है उसे, लेकिन मारिया उसे बताती है कि वह न्यायपूर्ण थी। उसके साथ मैत्रीपूर्ण होना और नहीं चाहता उसे गलत धारणा देने के लिए। मारिया जैक को बताती है कि वह केवल महसूस कर रहा है इस तरह क्योंकि उसे अपनी माँ की याद आती है। थोड़ी देर बाद जैक मारिया के पास जाता है और उसे छूता है, लेकिन मारिया उसे थप्पड़ मारती है। तभी दरवाजे की घंटी बजती है, मारिया खुलती है। दरवाज़ा और दरवाजे पर बेकी पाता है। बेकी जैक के लिए यह कहते हुए पूछता है कि उनके पास एक है। दिनांक। जैक बाहर आता है और बेकी को गले लगाता है जैसे वे मारिया को ईर्ष्या करना छोड़ दो। टहलने के दौरान बेकी के साथ फ्लर्ट करता है जैक, लेकिन उसे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है उसे और थोड़ी देर बाद वह उसे छोड़ देता है। जैक अपने बेडरूम में जाता है और उसकी बोतल से एक घूंट लेता है। विस्की। कमरा छोड़कर वह रसोई में जाता है, जहां वह मारिया को रोते हुए पाता है। जैक मार्जा को चुनौती देता है कि अगर वह उसके लिए कुछ भी महसूस नहीं करता क्यों नहीं कर सकता। वह बस छोड़ देती है। मारिया उससे पूछती है कि वह क्या है। उसके जैक से चाहता है, कहता है कि वह उसे चाहता है, उसे अपने बेटे की तरह प्यार करो तो मारिया हक जैक तंग क्षणों बाद में वह धक्का देती है, उसे बंद करो और कहते हैं कि वे क्या कर रहे हैं। गलत है, लेकिन जैक का कहना है कि ऐसा नहीं लगता उसके लिए गलत। तभी दोनों की सगाई हो जाती है। भावुक रोमांस, लेकिन मारिया ने उसे रोक दिया। फिर से और रसोई से बाहर चला जाता है। मारिया लिविंग रूम में बैठती है जब जैक आती है और उससे बात करती है। मारिया पूछती है। जैक अपनी लव लाइफ के बारे में उसे बताता है कि उसे कभी किसी से प्यार नहीं हुआ। मारिया मारिया को छोड़कर लड़की उससे कहती है कि उनके बीच उम्र का अंतर इसे बनाता है, उनके लिए भविष्य बनाना मुश्किल एक साथ, लेकिन जैक गुस्सा हो जाता है और यह कहता है थोड़ी देर बाद कोई फर्क नहीं पड़ता। जैक उसे कभी नहीं छोड़ने का वादा करता है। उसे यह साबित करने के लिए मारिया उसके करीब जाती है और एक बार हो जाने के बाद वे प्यार करते हैं। मारिया जैक से उसके पिता के बारे में बात करती है। जैक को अपने पिता से नफरत करना बंद करने के लिए कहता है। जैक चीजों को ठीक करने का वादा करता है। उसके जाने से पहले उसके पिता अगले दृश्य में मारिया को दिखाया गया है। जैक के समय कुछ नींबू तैयार करने वाली रसोई पीछे से आता है और उसे पकड़ लेता है। तभी डेविड ने अपने आगमन की घोषणा की। डेविड चलता है और जैक को बधाई देता है। उसका जन्मदिन वह जैक को के साथ प्रस्तुत करता है। उपहार। डेविड तो प्रस्ताव करता है कि वे सभी चाहिए। दिन में बाद में रात के खाने के लिए बाहर जाना, लेकिन जैक ने मना कर दिया। मारिया उससे इसके बारे में बात करने की पेशकश करती है और डेविड स्वीकार करता है कि मारिया जैक में जाती है। कमरा और उसे जाने के लिए मना लेता है। रात के खाने के कुछ देर बाद वह चली जाती है। उस दिन के बाद उस दिन जैक नीचे आता है। मैं डेविड से मिलने के लिए अपने कमरे से बैठक कक्ष। उनके पास जैक कॉल के साथ एक पेय है। उसके पिता एक स्वार्थी व्यक्ति हैं और कहते हैं कि वह खुश है कि उनके पिता की शादी उनके सौतेली माँ खत्म हो गई है। डेविड फिर जैक से कहता है कि वह कभी नहीं है। उसे अपनी माँ की मौत के लिए दोषी ठहराया। जोड़ी याद दिलाती है कि वे उसे कितना याद करते हैं। डेविड फिर जैक से उसे एक और देने के लिए कहता है। सब कुछ फिर से ठीक करने का मौका। लेकिन जैक इससे पहले कि वह सो पाता, अधिक पेय के कारण प्रश्न का उत्तर दें। उसके पास वह रात है, अगली सुबह। जैक कंपाउंड के प्रवेश द्वार पर इंतज़ार करता है। मारिया के लिए जब वह जैक में आती है तो भीख मांगती है, उसके साथ पूरा दिन बिताने के लिए, क्योंकि वह अगले दिन वापस जा रहा होगा। वह उसे अपने पास ले जाने के लिए मना लेता है। अपार्टमेंट जहां वे अकेले हो सकते हैं। साथ में मारिया के अपार्टमेंट में जाने पर युगल एक धीमी गति से भावुक रोमांस में संलग्न है। उनके रोमांस के दौरान मारिया सोप्स जो जैक ने उससे पूछना बंद कर दिया कि क्या गलत है। वह फिर जैक को बताती है कि उसने नहीं किया है। अपने बेटे के प्रति ईमानदार रही। मारिया ने जैक से कहा कि वह देख रही है। उसके लिए लगभग पाँच साल बाद उसने दिया। उसे जन्म देने के लिए बस इतना कहा जाए कि वह खेलते समय दुर्घटना में मृत्यु। बाहर जैक को मारिया के लिए खेद है और उसके साथ सहानुभूति रखता है और कोशिश करता है उसे दिलासा दो। तभी वे अपना रोमांस जारी रखते हैं। जैक और मारिया के साथ किए जाने के बाद रोमांस मारिया जैक से कहती है कि उसने महसूस नहीं किया। लंबे समय में इस तरह वह आगे कहती है कि वह हमेशा के साथ टूट जाती है। उसके सभी पिछले प्रेमी जो बात करते हैं के डर से शादी के बारे में फिर से बच्चे पैदा करना। जैक उसे बताता है कि वह पसंद जारी नहीं रख सकती। यह घर आने पर डेविड जैक को बताता है कि उसने एक टैक्सी का आदेश दिया है जो ले जाएगी।
अगले दिन हवाई अड्डे के लिए जैक अपने कमरे में जैक मारिया को देखता है। अगले सोने जाने से पहले की तस्वीरें। दे जैक और मारिया एक दूसरे को अलविदा कहते हैं, जबकि उसके पिता उसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। टैक्सी के साथ बाहर, डेविड उसके गले लगने वाली सुरक्षित यात्रा की कामना करता है। जैक टैक्सी में आने से पहले और अगला दृश्य छोड़ता है, मारिया पेंग दिखाता है। अपनी माँ से मिलने उसकी माँ रोती है, लेकिन वह उसे दिलासा देने के लिए चली जाती है। फ़िल्म का अंत मारिया के मुस्कुराते हुए होता है जैसे वह कपड़े धोता है और जैक के बारे में सोचता है और उनके दौरान के रोमांटिक पल, उनका कम समय एक साथ। दोस्तों, देखने के लिए धन्यवाद।